अस्सलाम वालेकुम students, welcome to another lesson in English grammar. तो हमारा आज का लेसन pronoun antecedent relationship या pronoun antecedent agreement के बारे में है। तो ये रीडिंग एंड थिंकिंग स्किल का या रीडिंग एंड थिंकिंग कॉम्पिटेंसी का एक बेसिक कॉन्सेप्ट है जो कि class nine, tenth, first year, second year में पढ़ाया जाता है। जैसे कि आपको पता है कि English में pronoun ऐसा वर्ड होता है जो कि नाउन को रिप्लेस करता है, नाउन को पॉइंट आउट करने के लिए यूज़ किया जाता है। तो हम नाउन को बार बार लिखने की बजाय उसकी जगह pronoun का इस्तेमाल करते हैं। तो जब भी किसी सेंटेंस में pronoun किसी ऐसे नाउन को रिप्रेजेंट करे जो उससे पहले आ चुका हो सेंटेंस में, तो तब हम उस नाउन को pronoun का antecedent कहते हैं। So when a pronoun refers to a noun earlier in a sentence, then the noun is called its antecedent. यानी जब किसी सेंटेंस में नाउन पहले आ जाए और pronoun बाद में आए, ठीक है, तो pronoun जिस नाउन को पॉइंट आउट कर रहा है वो पहले आए सेंटेंस में, तो हम नाउन को उस pronoun का antecedent कहते हैं। एंटे का मतलब होता है बिफोर। इसको हम एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। Fatima opened her window to look at the clouds. तो इस सेंटेंस में देखें जो pronoun है वो है हर, तो हर यहाँ पे एक pronoun है और ये pronoun किस नाउन के लिए यूज़ किया गया है इस सेंटेंस में? ये यूज़ किया गया है जी फातिमा के लिए। तो यहाँ पे ये नाउन है फातिमा। अब ये नाउन जो है अब pronoun से पहले आ चुका है सेंटेंस में, ठीक है, तो इस केस में हम इस नाउन को क्या कहेंगे? antecedent कहेंगे। तो अब फातिमा जो है इस सेंटेंस का antecedent है और हर क्या है यहाँ पे? pronoun है। इसी तरह एक और एग्जांपल है, Faizan and Asad wanted chicken for their picnic. इस सेंटेंस में pronoun जो यूज़ किया गया है वो है देयर। अब ये pronoun किसको पॉइंट आउट कर रहा है जी? ये यूज़ किया गया है फैज़ान एंड असद के लिए। तो अब फैज़ान एंड असद ये वाला जो पार्ट है सेंटेंस का, ये क्या होगा? ये antecedent होगा। इसी तरह the student finished his homework, तो यहाँ पे pronoun है हिज और ये यूज़ किया गया है किसके लिए जी? The student. तो the student यहाँ पे क्या है? ऐसा नाउन है जो कि pronoun से पहले आ चुका है, तो ये क्या कहलाएगा? इस pronoun का antecedent कहलाएगा। तो यहाँ पे the student antecedent है। अब हम देखेंगे कि किसी भी सेंटेंस में pronoun और antecedent आपस में कैसे एग्री करते हैं, उनमें क्या रिलेशनशिप पाया जाता है। तो किसी भी सेंटेंस में pronoun और antecedent में तीन तरह का बेसिक रिलेशनशिप होता है। वह है जी जेंडर का, नंबर का और पर्सन का। अब जेंडर का मतलब होता है जी मैस्कुलिन या फेमिनिन।
तो अगर सेंटेंस में नाउन या antecedent मैस्कुलिन हो तो उसका pronoun भी मैस्कुलिन लिया जाएगा, और अगर नाउन या antecedent फेमिनिन होगा तो उसका pronoun भी फेमिनिन होगा। इसी तरह नंबर में हम सिंगुलर प्लूरल को देखते हैं, तो अगर नाउन या antecedent सिंगुलर होगा तो उसका pronoun भी सिंगुलर होगा, अगर नाउन या antecedent प्लूरल होगा तो pronoun भी प्लूरल होगा। इसी तरह पर्सन में अगर हम देखें तो अगर नाउन या antecedent फर्स्ट पर्सन होगा तो pronoun भी फर्स्ट पर्सन में होगा, अगर नाउन सेकंड पर्सन होगा तो उसका pronoun भी सेकंड पर्सन में लिया जाएगा, नाउन थर्ड पर्सन में है तो pronoun भी थर्ड पर्सन में होगा। ठीक है, तो ये रिलेशनशिप पाया जाता है pronoun में और antecedent में। इसको हम pronoun antecedent relationship या pronoun antecedent agreement कहते हैं। तो अब उन्हीं एग्जांपल्स को दोबारा देख लेते हैं जो भी हमने डिस्कस की थी, और अब हम ये रिलेशनशिप जो है वो देख लेते हैं कि कैसे antecedent और pronoun आपस में रिलेटेड हैं। Fatima opened her window to look at the clouds. तो यहाँ पे हर pronoun है और फातिमा क्या है, ये antecedent है। तो अब देखिए यहाँ पे जो antecedent है ये फेमिनिन है, तो अकॉर्डिंगली जो pronoun है वो भी हमने फेमिनिन लिया है। इसी तरह जो हमारा antecedent है फातिमा, तो ये एक थर्ड पर्सन है, तो उसी हिसाब से जो pronoun है हर, ये भी क्या है, थर्ड पर्सन है। इसी तरह दूसरे सेंटेंस में Faizan and Asad wanted chicken for their picnic. तो यहाँ पे देयर जो है वो pronoun है और फैज़ान एंड असद, तो ये पार्ट सेंटेंस का क्या है, antecedent है। अब ये देखें हमारा जो antecedent है यहाँ पे ये प्लूरल है, तो अकॉर्डिंगली जो pronoun है वो भी क्या है, प्लूरल है। The student finished his homework. तो यहाँ पे हिज क्या है, pronoun है, और the student क्या है, antecedent है। तो यहाँ पे भी देखें the student, यहाँ पे हमने मैस्कुलिन लिया है, तो अकॉर्डिंगली हमने pronoun जो है वो भी मैस्कुलिन यूज़ किया है, हिज। तो अब यहाँ पे पर्सन की बात कर लें तो ये antecedent थर्ड पर्सन है, थर्ड पर्सन में लिखा गया है, तो pronoun भी अकॉर्डिंगली थर्ड पर्सन लिया गया है। तो इस तरह हमेशा antecedent और pronoun आपस में अग्री करते हैं, उनमें रिलेशनशिप होता है जेंडर का, नंबर का और पर्सन का। यानी तो antecedent और pronoun दोनों का जेंडर सेम होगा, दोनों का नंबर सेम होगा और दोनों का पर्सन भी क्या होगा, हमेशा सेम होगा। तो ये था हमारा आज का लेसन। तो I hope कि आपको आज का टॉपिक अच्छी तरह समझ में आया होगा। तो नेक्स्ट लेसन में मैं आपके लिए इस टॉपिक पर बेस्ड एक क्विज लेकर आऊँगा, जिसमें आप अपनी अंडरस्टैंडिंग को चेक कर सकते हैं क्विज को सॉल्व करते हुए। See you in the next lesson.